तो आज हम बताएंगे कि आप Wondershare Filmora का यूज़ करके सिंपल वे में सब्सक्राइब बटन इनिमेशन कैसे बना सकते हैं और उसे अपने वीडियो में यूज़ भी कर सकते हैं और वो भी विदाउड यूज़िंग ग्रीन स्क्रीन एफेक्ट जी हाँ आपने सई सुना विदाउट यूज़िंग ग्रीन स्क्रीन एफेक्ट इसके लिए आपको एंड तक वीडियो देखना पड़ेगा तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं तो फर्स्ट आपको अपना Wondershare Filmora का अप्लिकेशन ओपन करना होगा ओपन करने के बाद आपको टेक्स सेलेक्ट करना है फ्रम टाइटल और उसे टाइम लाइन में ड्रैक करना है ड्रैक करने के बाद एडवान सेटिंग में जाकर आपको टेक्स को डिलेट करना होगा उसके बाद आपको शेप में जाकर rectangle shape select करना है और उसके बाद आपको shape को white color देना है और आपको YouTube बटन का image select करना है अब उससे adjust करके rectangle पे place कर दीजे अब आपको text select करना है और उससे subscribe करके नाम दे देना है और उससे भी आपको rectangle पे place करना है अब आपको text image और rectangle को effect देना है जिससे animation create हो सके तो अब हमारा subscribe button ready हो गया है जैसा हमने कहा था कि without using green screen effect आप इसका किस तरह use कर सकते है अपने वीडियो में तो first एक वीडियो को select करना है और timeline में drag करना है और आप subscribe button जो हमने ready किया है उससे भी timeline में drag करना है अब आपको subscribe button वाले वीडियो को tap करना है और chrome key को select करना है chrome key में आपको black color select करना है यह हमारा animation का वीडियो complete हुआ I hope हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा है तो like, share and subscribe करना मत भूले आपको अच्छा लगा है